प्रदेश सरकार 100 प्रतिशत सवारियों के साथ बसें चलाने पर विचार कर रही है, जिसका प्रदेश निजी बस ऑपरेटर्स ने स्वागत किया है और सरकार का आभार जताया है। कुल्लू के निजी बस ऑपरेटर्स ने टोकन टैक्स और एसआरटी को माफ करने जैसी कुछ मांगें भी पूरी करने की सरकार से अपील की है। उन्होंने कहा कि कुल्लू जिला में फिलहाल 40 रूट्स पर बसें चल रही थी, लेकिन आगामी दिनों में ग्रामीण व शहरी क्षेत्रों में दो दर्जन और बसों के रूट्स बढ़ाए जाएंगे।
अब हमारी जो गाड़ियाँ जो सीटों सीट चलेगी, उसके लिए जो हम सरकार का बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं और सरकार से एक मांग रखते हैं कि जब तक ये तेल तेल के दाम बढ़ रहे हैं तब तक सरकार कुछ ना कुछ जो है रियायत हमें और दें। और हमने सरकार से एक बात कही थी कि जब तक ये कोरोना काल चल रहा है तब तक के लिए एक साल के लिए हमारा टोकन टैक्स और एसआरटी माफ़ की जाए, इसके लिए हमने सरकार को कहा था। तो हम थोड़ा वो सरकार को फिर कहेंगे कि इस पर थोड़ा गौर करे और जल्द से जल्द इस पर फैसला लिया जाए ताकि सारे ऑपरेटर जो है अपनी गाड़ियाँ सुचारू रूप से चला पाएंगे। ट्रांसपोर्टर को बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ रहा है, इसमें आधे से ज़्यादा ऑपरेटर अभी भी गाड़ी नहीं चलाएंगे क्योंकि वो अभी भी अड़े हुए हैं कि जब तक सरकार कुछ और रियायत ना दे तब तक गाड़ी चलाना संभव नहीं है, क्योंकि अभी बहत्तर बहत्तर रुपये जो है डीजल का रेट हो गया है और किराया अभी वही है। तो इसमें डीजल पर कुछ ना कुछ रियायत हमें सब्सिडी के तौर पर गवर्नमेंट दे तो आगे गाड़ियां चल पड़ेगी इससे ठीक से। पर तेल रोज़ दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है, इसमें बहुत मुश्किल ट्रांसपोर्टरों को आ रही है। तो इससे हम चाहेंगे गवर्नमेंट से कि कुछ ना कुछ जो है इसके बारे में ज़रूर सोचें। और इसमें हम जो है कल से जो है कुछ एक रूट जो है दोबारा बढ़ाने जा रहे हैं जो ग्रामीण क्षेत्र के हैं, 10-15 रूट है।
सिटी चैनल के लिए कुल्लू से Dalip Thakur की रिपोर्ट।